दोस्तों, ब्रेल के विषय में आप लोग बहुत कुछ पढ़ चुके हैं, जान चुके हैं, किस तरह से स्लेट पर ब्रेल लिखी जाती है, किस तरह से ब्रेलर पर ब्रेल लिखी जाती है, और आपने ब्रेल का जो एम्बॉसर आता है, किस तरह से ब्रेल पुस्तकों का मुद्रण किया जाता है डिजिटल फॉर्म की जो मशीनें आई हैं उनके माध्यम से, इन सब के विषय में आप जान चुके हैं, पढ़ चुके हैं। हमारे इस चैनल पर इन सब विषयों पर डॉक्टर Nagesh Pandey ने अपने वीडियोस उपलब्ध करा दिए हैं। आज हम जानने का प्रयास करेंगे कि पेपरलेस ब्रेल जिसको कहा जाता है उसके विषय में। पेपरलेस ब्रेल यानी पेपरलेस ब्रेल यानी हम उन यंत्रों के विषय में जानने का प्रयास करेंगे, जानेंगे जिन यंत्रों के माध्यम से बिना कागज़ के हम ब्रेल को लिख सकते हैं, बिना कागज़ के हम ब्रेल को पढ़ सकते हैं। ऐसे इक्विपमेंट में मुख्य रूप से तीन श्रेणियां हैं। एक श्रेणी है braille display, refreshable braille display, यानी डिस्प्ले होता है ब्रेल का जिसमें एक लाइन होती है 18, 20, 32 या 40 सेल की पूरी की पूरी लाइन होती है जिस पर आप एक लाइन पढ़ते हैं। जैसे आप एक लाइन पढ़ना ख़त्म करते हैं, एक बटन दबाते हैं, अगली लाइन उस पर उभर करके आ जाती है, पुरानी लाइन चली जाती है। दूसरा स्वरूप है ब्रेल नोट टेकर। उसमें क्या है कि ब्रेल डिस्प्ले के साथ साथ आप उसमें ब्रेल में टाइप भी कर सकते हैं, लिख सकते हैं, जो उसकी मेमोरी में स्टोर होता रहेगा और जब चाहे तब आप पढ़ सकते हैं। ऐसे ब्रेल डिस्प्ले बहुत एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ आज मार्केट में उपलब्ध हैं। हालांकि भारत देश में तो उनकी उपलब्धता या निर्माण नहीं हो रहा है, उपलब्ध तो फिर भी विदेशों से होते हैं, लेकिन जो उनका स्तर है वो एक लैपटॉप से कम नहीं है। एंड्रॉयड बेस्ड ब्रेल टच करके एक ब्रेल डिस्प्ले आ रहा है, ब्रेल नोट टेकर आ रहा है, एपेक्स भी आता था, एम्पावर करके भी आता है। बहुत सारे ब्रेल डिस्प्लेज दुनिया में बन रहे हैं, लेकिन जो उनकी कैपेबिलिटीज़ हैं वो किसी भी दिशा में, किसी भी स्थिति में एक एंड्रॉयड फ़ोन या एक कंप्यूटर से कम नहीं है। आप उन ब्रेल डिस्प्ले का इस्तेमाल करते हुए ईमेल भेज सकते हैं, आप कोई भी इंटरनेट वेबसाइट पर जा सकते हैं, पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं, टाइप कर सकते हैं, आप मैसेजिंग कर सकते हैं, आप रेडियो सुन सकते हैं, उसमें मीडिया फाइल्स प्ले कर सकते हैं, ऑडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। आज उससे भी एक एडवांस्ड फॉर्म आ गया है ब्रेल डिस्प्ले का, जिसको हम कहते हैं Elbraille. मैं आपको ब्रेल डिस्प्ले के बारे में थोड़ा सा बता दूं। ब्रेल डिस्प्ले एक ऐसा यंत्र होता है जिसको आप कंप्यूटर के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, फ़ोन के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, और जो कुछ कंप्यूटर पर लिख करके आ रहा होता है जॉस से या एनवीडीए से, वो एक एक लाइन करके आपके ब्रेल डिस्प्ले पर भी ब्रेल में लिख करके आती रहती है। जैसे आप दूसरी लाइन पर जाती है, पहली लाइन मिट जाती है और दूसरी लाइन पर जो कुछ भी मैटर होता है वो उभर करके आ जाता है और उसको पढ़ लेते हैं। अभी हम इसको डिस्प्ले भी करेंगे आपको। तो ये ब्रेल डिस्प्ले इनमें दो तरह के डिस्प्ले आ रहे हैं, एक छोटे आ रहे हैं जिसमें 18 सेल होते हैं या 20 सेल होते हैं, 20 सेल के भी आ रहे हैं, जैसे ऑर्बिट रीडर करके आपने नाम जरूर सुना होगा, या फोकस 40, फोकस 20, फोकस 40 जिसमें 40 सेल होते हैं एक लाइन में। आ, बहुत सारे डिस्प्लेज आ रहे हैं जिनका मतलब कोई गिनती नहीं है। सेंस इंटरनेशनल का भी एक ब्रेल डिस्प्ले आ रहा है जो कोरियन है, जर्मनी में भी बन रहे हैं, फ्रांस में भी बन रहे हैं, इंग्लैंड में भी बन रहे हैं, बहुत से डिस्प्ले हैं। लेकिन जो सबसे पॉपुलर डिस्प्ले इसमें पर चल रहे हैं वो ह्यूमन वेयर का है और ब्रेल लाइट करके, और इनका जिनका जॉज होता है फ्रीडम साइंटिफिक वालों का फोकस 40 या फोकस 20 डिस्प्ले आते हैं। आ, उनको आप कंप्यूटर से कनेक्ट कर लीजिए जॉज या एनवीडीए के साथ में, तो आप कंप्यूटर पे जो कुछ सुन रहे हैं, जो कुछ लिख करके आ रहा है, उसको हम ब्रेल डिस्प्ले पर भी साथ साथ पढ़ सकते हैं। इतना ही नहीं, ब्रेल डिस्प्ले में पर्किंस ब्रेलर की तरह से सिक्स की एंट्री करके उसमें कुछ कीज़ होती हैं, स्पेशल कीज़ होती हैं, डेडिकेटेड कीज़, जो कंट्रोल, ऑल्ट और इंसर्ट का काम करती हैं, कैप्स लॉक या शिफ्ट का काम करती हैं, बैक स्पेस, एंटर का काम करती हैं। मात्र इन कीज़ के माध्यम से छः कीज़ जो हम one two three four five six होते हैं, जिनसे हम ए से लेकर के सभी लेटर्स लिख पाते हैं, उनसे हम कंप्यूटर में सीधे कमांड्स भी इशू कर सकते हैं। कंप्यूटर में वर्ड खोल करके या ईमेल खोल करके ब्रेल डिस्प्ले के ही माध्यम से टाइप कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, पेस्ट कर सकते हैं, कंप्यूटर को ऑल्ट एफ फोर या कंट्रोल से संबंधित जितनी कमांड्स हैं सब कुछ दे सकते हैं। तो पूरी तरह से आप एक लैपटॉप के साथ में या डेस्कटॉप के साथ में ब्रेल डिस्प्ले को कनेक्ट करके आप अपना ब्रेल का काम कर सकते हैं। स्पीच ऑफ कर दीजिए, आप सिर्फ पढ़ पढ़ के पूरा काम कर सकते हैं। लेकिन थोड़ा और तरक्की हुई, उसमें क्या हुआ कि उन्होंने कहा कि हम दो चीज़ें लेकर के क्यों चलें, एक लैपटॉप भी लें, ब्रेल डिस्प्ले भी, दो दो चीज़ों की जगह पर हम एक और चीज़ बनाते हैं, जिसको उन्होंने रशियन कंपनी एक है जिसने बनाया फ्रीडम साइंटिफिक के साथ मिलकर के, उसको कहा उन्होंने एल ब्रेल। एल ब्रेल क्या है कि ब्रेल डिस्प्ले जितना बड़ा होता है उसके ठीक नीचे एक डॉक उन्होंने लगा दिया है, डॉक यानी कंप्यूटर है उसमें, जिसमें इंटेल का एएमडी का प्रोसेसर आज तो आई फाइव भी आ गया है, और उसी में एस एस टी यानी सॉलिड स्टेट हार्ड डिस्क भी लगा दी है उन्होंने, मेमोरी भी है उसमें, ब्लूटूथ भी है उसमें, वाईफाई भी है उसमें, हेडफोन जैक भी है उसमें, मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हैं उसमें। आप ज़रूरत पड़ने पर अगर आपको आवश्यकता है तो एच डी एम I port दिया, जिसके सहारे आप एक डिस्प्ले मॉनिटर भी लगा सकते हैं, मॉनिटर की ज़रूरत हो तो। उसमें जॉज पहले से पड़ा हुआ है। तो मैं आज आपको एल ब्रेल ही सबसे पहले दिखाने जा रहा हूँ। एल ब्रेल ये एक छोटा सा यूनिट है, जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें आ, सारी कीज़ हैं, one two three four five six, enter, और बैक स्पेस। इसके अलावा कुछ ऊपर ये कि एक दो तीन चार पाँच छः आठ बटन और भी दिए हैं, इनके बारे में बताऊंगा। उसके अलावा सामने कुछ बटन दिए हुए हैं, ये ब्रेल डिस्प्ले में होते हैं, Elbraille के पार्ट नहीं है, एल कंप्यूटर का पार्ट मतलब Elbraille डिस्प्ले का पार्ट है, जिनसे आप लाइनें आगे पीछे वगैरह करते हैं।
4:34 p.m.
इस तरफ अगर आप देखें तो ऑन ऑफ स्विच दिया हुआ है, यहाँ पर एक छोटा सा एक गोल बटन है, इसको हम दबाएंगे तो ऑन हो जाएगा। अभी ऑन करते हैं। यहाँ पर इन्होंने एक मेमोरी कार्ड लगाने के लिए और सिम कार्ड लगाने की जगह दी, आपको इंटरनेट करना हो तो। और यहाँ पर देखिए ये इन्होंने HDMI port भी दिया है मॉनिटर कनेक्ट करने के लिए। इसी तरह से इस ओर मेमोरी कार्ड लगाने की जगह दी है, देखिए मेमोरी कार्ड लग जाता है। ये पेन ड्राइव लगाने की जगह दी है, चार्जिंग पोर्ट दिया है, करीब 18 से 20 घंटे की इसमें बैटरी होती है, और हेडफोन जैक भी इन्होंने दिया है लगाने के लिए। तो अब हम सबसे पहले इसको मैं इसको ऑन करते हैं और देखते हैं कि ऑन करने पे क्या होता है। ये डिस्प्ले यहाँ पर देखिए, ये 40 घर पूरे बने हुए हैं। तो इसको हम दबा के रखेंगे बटन को और ये ऑन हो जाएगा। ये ऑन हुआ, थोड़ा सा वाइब्रेट हुआ, और अब ये कंप्यूटर जैसे बूट होता है, डॉस मतलब विंडोज़ लोड होता है, अब इसमें विंडोज़ लोड होने जा रहा है। इसमें विंडोज़ टेन पड़ा हुआ है और जब तक बूट होता है तब तक छोटी छोटी बीप्स की आवाज़ आती है, अगर आप थोड़ा शायद ना सुनाई पड़ रहा हो, लेकिन डिस्प्ले पे चेंजेस देखिए आने लगे। फोकस forty five point seven one ninety nine percent लिख करके आ गया, चेंजेस हो रहे हैं, दिखाई पड़ रहे हैं। तो इस डिस्प्ले में 40 सेल हैं, कुछ अतिरिक्त बटन्स हैं, हर बटन का मैं उपयोग आपको बताने का प्रयास करूंगा और किस तरह से काम करता है ये प्रयास करते हैं जानने का। इसमें जिसमें बता दूं कि ऊपर ये जो आठ बटन दिए हुए हैं, ये पहला बटन है Elbraille का यूटिलिटी की है। दूसरा बटन जब हम दबाते हैं तो ये बैटरी का कितना स्टेटस बचा है, कितनी बैटरी बची है वो बताता है। तीसरे बटन से टाइम पता चलता है, डेट एंड टाइम दबाने से। ये वॉल्यूम डाउन और वॉल्यूम अप कीज़ हैं। ये तीन उन्होंने स्पेसिफिक कीज़ दी हैं जिससे आप इस ब्रेल ब्रेल डिस्प्ले को एक साथ आप तीन चीज़ों से कनेक्ट करके रख सकते हैं। एक कंप्यूटर से कनेक्ट कर सकते हैं, एक फ़ोन से और एक Elbraille से कनेक्टेड है। तो इस की को दबाने से पता चलता है हमारा ब्रेल डिस्प्ले इसमें किस भी चीज़ पे कनेक्ट हुआ हुआ है। ये दो कीज़ को हम सेट कर सकते हैं ऑडियो नोट्स के लिए, या सीधे सीधे आपने एक बटन दबाया, ऑडियो रिकॉर्ड कर दिया और नोट में रिकॉर्ड हो जाएगा वो मेमो में। या आपको कोई चीज़ नोट करने, बोल करने, लिख करके टाइप करना तो आप इसको सेट कर सकते हैं। इसको दबाया तुरंत आपका एक नोट पैड खुल जाएगा कुछ भी बिना किए हुए, और फ़ौरन आप इससे शुरू कर सकते हैं टाइप करना। अभी देखिए पूरी तरह बूट नहीं हुआ, थोड़ा टाइम लेता है बूट होने में, क्योंकि मशीन AMD है, स्लो है। अभी आई फाइव आ गया तो उसमें तो बहुत जल्दी हो जाता है, लेकिन ये भी अभी हो जाएगा।
तब तक मैं आपको ये बता दूँ कि आज की आज की तारीख में स्टैंड अलोन स्टैंड अलोन जो ब्रेल ब्रेल डिस्प्ले आ रहे हैं, उनमें आप मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हैं किताब पढ़ने के लिए, पढ़ सकते हैं बुक्स और उसमें कॉपी करके आप ले जाइए डेटा, पढ़ते रहिए, लेकिन उसमें फिर कनेक्शंस वगैरह नहीं हो पाते हैं। लेकिन जो ब्रेल डिस्प्ले को यदि आप कंप्यूटर या फ़ोन से कनेक्ट कर लेते हैं, फ़ोन पर आपको ईमेल भेजना है तो आप टाइप कर सकते हैं, मैसेज भेजना हो टाइप कर सकते हैं, आपको कोई किताब पढ़नी हो आप ब्रेल डिस्प्ले पे आता रहेगा, आप पढ़ सकते हैं कनेक्ट करके, ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाता है। और ब्रेल डिस्प्ले में ज़्यादातर बैटरी 10 से 15 घंटे तक की मिल जाती है आपको, डिपेंडिंग अपॉन your usage. और ब्रेल डिस्प्ले के ही बटनों से आप पूरा फ़ोन या पूरा लैपटॉप कंट्रोल कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने इसको ऑन किया। ऑन करने के बाद में आपने देखिए, अगर आप थोड़ा दिखाने का प्रयास करें कि लिख करके आ गया है, डेस्कटॉप है। डेस्कटॉप पर जो फोल्डर इसमें दिखा रहा है, डेस्कटॉप पे जो आइकन है वो one drive one of seven दिखा रहा है। तो डेस्कटॉप में जो पहला आइटम हमारा वन ड्राइव है, उस पर लिख करके आ रहा है वन ऑफ सेवन। इस समय पर जो लिखा हुआ है ये ओपन ब्रेल में लिखा है, कॉन्ट्रैक्टेड ब्रेल में नहीं है। हम स्पेस दबा करके कमांड देंगे तो जो ब्रेल में लिखा हुआ है ये ओपन ब्रेल कॉन्ट्रैक्टेड ब्रेल में आ जाएगा। मैंने कमांड इशू की, जॉज बोलेगा
Contracted braille on for display.
Contracted braille on for display लिख करके आ गया। और अब जो इसमें लिखा हुआ है वो कॉन्ट्रैक्शन में लिख करके आ गया। मुझको आगे जाना है, User लिख करके आया, जॉज ने बोला यूज़र टू ऑफ सेवन।
User 2 of 7.
मैंने जैसे बताया, अगर इस बटन को दबाते हैं, पहला बटन यूटिलिटीज़ का Elbraille की, दूसरा बताते बता दबाते हैं तो बैटरी बताता है। देखिए
Battery level colon high. Battery 73%. Time remaining colon 10 hours and 55 minutes remaining.
उसने बताया कि बैटरी 73 परसेंट है, हाई है और 10 घंटे से ऊपर अभी चल सकता है। इस बटन को दबाते हैं तो आ जाता है टाइम।
1648.
उसने समय बताया सोलह बज के अड़तालीस मिनट। इसी बटन को दोबारा दबाएंगे दो बार लगातार तो तारीख बताएगा
The 5th of June 2020.
पाँच जून 2020 उसने बताया। खैर, हम अब जैसे यूज़र लिखा है टू ऑफ सेवन, हम यूज़र को ये एंटर किए दबाएंगे तो यूज़र में खुल जाएगा क्या क्या है। आ, हम एक वर्ड डॉक्यूमेंट पढ़ने का कोशिश करते हैं।
Items view list box. To move to an item, press the arrow keys.
कह रहा
Items view multi-select list box. Not selected 3D objects. 22-04-2000 D.
मैंने डी दबाया,
Not selected desktop. D. Documents. 4 of 14.
मैंने फिर डी दबाया तो डॉक्यूमेंट्स आ गए यहाँ पर लिख करके देखिए। जब एंटर करूँगा तो डॉक्यूमेंट्स का फोल्डर खुल जाएगा।
Shell folder view. Items view multi-select list box. Not selected custom office templates. 18-02-2019 2255 file folder.
इसमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं, हम down arrow down arrow के लिए हम Space और डॉट फोर दबाते हैं, अलग अलग नेक्स्ट नेक्स्ट डॉक्यूमेंट आया तो मैंने स्पेस दबा के डॉट फोर दबाया।
1 of 9. To move to an item, press the arrow keys. Date modified. 18-02-2019 2255.
उसके बारे में बता रहा है कि 18 फरवरी 2019 को इस डॉक्यूमेंट को मॉडिफाई किया गया था।
1 of 1.
नेक्स्ट दबाने के लिए फिर करते हैं स्पेस डॉट सिक्स।
Type. File folder. 1 of 1.
हमको दूसरे डॉक्यूमेंट पे जाना है तो मुझको पता है कि मुझे किस डॉक्यूमेंट पे जाना है तो हम पहला अक्षर दबा सकते हैं। मैंने टू दबाया,
2. Not selected 2. Dot review of literature left parent 1 right parent dot docs.
आ गया कि review Of literature ये एक thesis है, Chapter है, उसका एक चैप्टर है जिसमें लिखा रिव्यू ऑफ़ लिटरेचर।
5 of 9. 2. Dot review of literature left parent 1 right parent dot docs.
मैं एंटर दबाऊँगा तो ये डॉक्यूमेंट खुल जाएगा, वर्ड का डॉक्यूमेंट है, और फिर इसको मैं उसी तरह से पढ़ सकता हूँ या इसमें टाइप करना हो तो टाइप कर सकता हूँ। जो कुछ करना चाहे हम इसमें कर सकते हैं। इसी अब देखिए बोला उसने opening dash Word, machine में अब उसने लिख करके आ गया है ग्राफिक और डॉक्यूमेंट खुल रहा है।
Opening dash word. Opening dash word.
डॉक्यूमेंट जैसे ही खुलेगा पहली लाइन वो बोलना शुरू करेगा, उसने बोला लिख करके आ गया।
2. Dot review of literature left parent 1 right parent dot docs dash compatibility mode dash word. Resume reading. Resume reading button. To activate press enter.
हम अब हमको अगर पढ़ना हो तो मैं आपको थोड़ा सा पढ़ करके बताता हूँ।
Page 36. 2. Dot review of literature left parent 1 right parent dot docs dash compatibility mode. Heading level 1 2.1 colon introduction.
2.1 introduction, Blank line है उसके बाद।
Blank. Over the years, the capital structure decisions have been considered as the most.
Over the years, over the years the capital structure decisions have been considered as the most important decisions that a firm has to take. अब देखिए क्या हो रहा है कि मैं जैसी लाइन पूरी करता हूँ, यहाँ पर एक बटन है, थोड़ा इधर से दिखाएँगे, ये बटन है, इसको दबाता हूँ तो तुरंत लाइन बदल जाती है। देखिए अगली लाइन पर जो कुछ लिखा था वो आ गया। Different sources of finance, debt, equity and, जब इक्विटी एंड पर लाइन पे मैं आखिर में पहुँचा तो फिर मैंने ये बटन दबा दिया, लाइन फॉरन चेंज हो गई। रिटेन्ड अर्निंग्स, जैसे ही हम इस बटन को दबाते हैं अगली लाइन आ जाती है। जब हम return characteristics thus the main objective, जैसे हम दबाते हैं अगली लाइन आ जाती है। और अगर पिछले बार दोबारा पीछे जाना हो तो हम फिर से ये वाला बटन, लेफ्ट पैनिंग बटन दबाते हैं, पिछली लाइन आ जाती है, चेंज होकर के फौरन पिछली लाइन आ जाएगी जैसे दबाएँगे। इसके तहत यहाँ पर कुछ और बटन है, अगर हम एक बटन दोनों बटन को एक साथ दबा देंगे तो हमको वो चेंज भी नहीं करना पड़ेगा, अपने आप लाइन चेंज होने लगी कुछ देर बाद में। और स्पीड को कम तेज भी कर सकते हैं। देखिए बदल गई लाइन, शुड चूज, मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, अपने आप लाइन बदल गई फिर से। आशा की जाती है कि हमने जितनी देर में बदल रही मैंने लाइन पढ़ ली, मेरा बटन, मेरा बिना बटन दबाए मिनिमाइज there by, फिर लाइन चेंज हो गई। फर्म 2003 एंड ऑप्टिमल, जब तक मैं यहाँ आया तब तक capital structure not only enhances the, तब तक चेंज हो गई। जैसी मेरी लाइन पूरी होती है अपने आप ये ख़त्म हो जाती है। इनको मैं फिर से रोक देता हूँ, रुक गया। तो जब भी हमको पढ़ना हो या हमको कुछ टाइप करना हो तो कैसे टाइप करेंगे हम?
Bottom of file, blank.
इसके डॉक्यूमेंट के एंड में आ गए हैं फ़िलहाल। हम यहाँ पर नीचे मुझे टाइप करना है तो जैसे मैं करता हूँ, ये आ, अंग्रेजी में ही पढ़ेगा, इंग्लिश में ही पढ़ेगा। इंग्लिश क्योंकि आ, इसमें जॉस में इस मशीन में हिंदी का सपोर्ट नहीं है, तो हम सिंपल इंग्लिश का पढ़ने का कोशिश करते हैं लिखने का। मैंने लिखा T H I S space दबाया, कह रहा this this, फिर
T H I S space autocorrect colon S T H I S I S space
This is a space D E M O N S T R A T I O N मैंने कहा demonstration this is a demonstration O F of T H E
A space D E M O N S T R A T I O N space O F space T H E space D I G I T A L space B R A I L E four
D I G I T A L digital B R A I L L E full stop. अब क्या है कि हमको आ, करना क्या होता है कि आ, अभी हम लोग ओपन ब्रेल में लिख रहे हैं लेकिन इसमें जो लिख करके आ रहा है क्योंकि हमने contracted braille on for display किया था तो डिस्प्ले पे ब्रेल में कॉन्ट्रैक्शन में आ रहा है।
four period
हमको अगर टाइप भी कॉन्ट्रैक्शन में करना हो तो हम एक कमांड और देते हैं वो कहेगा
space Contracted braille on for input.
Input के लिए भी कॉन्ट्रैक्टेड ब्रेल आ गई है अब। तो अब हम जब टाइप करेंगे वो कॉन्ट्रैक्टेड ब्रेल में करेंगे।
Dot six T H sign space I S space T H E sign space D E M N S T R dots N space autocorrect colon demonstration D E M O N S T R A T I O N
This this is the D put करके बताया, ठीक है, of the
O F C T H space autocorrect colon above O F B R L space O D P L A Y O D
Braille dis display, Braille display. तो इस तरह से अब अगर हमको इसको सेव करना है तो ऑल्ट के लिए कमांड हम मतलब कंप्यूटर में सेव करने के लिए कहते हैं ऑल्ट एफ फोर दबाते हैं। तो ऑल्ट एफ फोर दबाने के लिए इसमें की कॉम्बिनेशन दबाना पड़ता है क्योंकि सब कीज लिमिटेड है, एफ फोर की कोई कीज नहीं है। तो फंक्शन कीज के लिए हम लोग space dot one dot six enter दबाते हैं तो ऑल्ट आ जाता है और हमने F four, alt F four आ गया।
Alt F4. Microsoft Word. Want to save your changes to quote 2 dot review of literature left parent 1 right parent dot docs quote.
पूछ रहा है
Save button.
do you want to save changes, yes और नो।
To activate press spacebar. Alt plus S.
हम इसको करेंगे नो,
N.
हमने नो कर दिया और डॉक्यूमेंट बंद हो गया। अब अगर इसी तरह से इस ब्रेल डिस्प्ले में हमको इंटरनेट करना हो तो पहले डेस्कटॉप पर जाएंगे।
Items. Main split button.
डेस्कटॉप पर जाने के लिए हमारे पास में की कॉम्बिनेशन होता है, वो हमने दबाया space enter dot four plus M,
M. Windows Shell Experience Host.
ठीक है, डेस्कटॉप आ जाएगा।
Escape.
डेस्कटॉप आने के बाद में हमको क्रोम खोलना हो हम क्रोम खोल सकते हैं, गूगल क्रोम से इंटरनेट की वेबसाइट खोल सकते हैं।
Cortana.
हमको अगर आ, कुछ और
Start list box. Toggle start navigation menu. All apps checked. All Apps. Pin tiles list box.
मतलब Search box में हमने Search box में आ गए, यहाँ पर हम लोग लिखते हैं गूगल क्रोम क्रोम लिखते हैं।
Search box edit. Type in text. Computer braille. C H R O M E Google Chrome app. Press right to switch preview.
Google Chrome आ गया। Google Chrome enter करेंगे तो गूगल क्रोम खुल जाएगा। इसके बाद में जो कुछ भी हमको about को ब्लैंक blank लिख करके आ गया, हमको जो कुछ खोलना हो वो लिख करके हम यहाँ पे लिख देंगे इन छः कीज़ के माध्यम से तो वही खुल जाएगा।
About colon blank. New tab dash Google Chrome. Address and search bar edit. Type in text. Control plus L. Computer braille.
जैसे हम लिखते हैं G M
G Gmail M A I L period C O M
Google में मैंने जी मेल लिखा और एंटर किया जी मेल खुलने लगेगा।
gmail.com
तो इस तरह
gmail.com dash network error dash Google Chrome gmail.com page has one heading and one link gmail.com heading level 10 internet try colon list of three items bullet checking the network cables modem modem comma
आप लोगों ने आप लोगों ने देखा कि आपने देखा कि इस प्रकार से हम, क्योंकि नीचे पूरा कंप्यूटर दिया हुआ है, हम इसके माध्यम से पूरा लिख सकते हैं। अगर हमको प्रिंट करना हो तो यूएसबी पोर्ट है, उसे प्रिंटर लगा कर प्रिंट कर सकते हैं, ब्रेल में एम्बॉस कर सकते हैं। साधारण प्रिंटर, लेज़र प्रिंटर लगा करके हम पूरा का पूरा जो कुछ भी हमने टाइप किया है उसको प्रिंट कर सकते हैं, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन कर सकते हैं। हम इसकी स्पीच ऑफ करके अगर क्लासरूम में बैठे हुए हैं या कहीं पर मीटिंग में बैठे हुए हैं, नोट्स लेने हैं, तो हम इसकी स्पीच ऑफ करके सीधा सीधा सिर्फ ब्रेल में काम कर सकते हैं।
Alt F4 documents items view multi-select list box name split button
ये मैंने मैंने इसका वॉल्यूम ख़त्म कर दिया। अब मैं अपना काम चलो display के माध्यम से कर सकता हूँ।
desktop 1 of 12 to move to items use the arrow keys to edit
मैंने पूरी तरह स्पीच ऑफ कर दी, जिसमें लिख करके यूज़र वन ऑफ ट्वेल्व मैंने चेंज किया, this PC, अब ब्रेल में लिख करके आ रहा है, कुछ भी वहाँ पर बोल नहीं रहा है। मैं मीटिंग में बैठ करके नोट्स ले सकता हूँ, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन दे सकता हूँ, स्पीच दे सकता हूँ। अगर मुझको अपना स्पीच लिख करके ले जाऊँ तो इसी से पढ़ करके पूरी स्पीच दे सकता हूँ। अगर मैं कॉल सेंटर में, अगर हम इसको रोजगार की दृष्टि से देखें तो अगर एक दृष्टिबाधित व्यक्ति को कॉल सेंटर में नौकरी दे दी जाए तो वो फ़ोन पर बात करते करते, जैसे आप वोडाफोन या एयरटेल में फ़ोन करते हैं, पूछते हैं, कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं, व्यक्ति आपसे बात करते करते इस कंप्यूटर के माध्यम से सर्च करके आपको आपका जवाब दे सकता है। बैंक में काम कर सकते हैं, पासबुक भरने का काम, अकाउंट खोलने का, अकाउंट का काम, जितने भी काम मतलब जो जॉब्स में बोल करके सुन करके या एनवीडीए के माध्यम से करते हैं। अगर आपको ब्रेल आती है, यानी ब्रेल का आना सचमुच आज की तारीख में बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अगर आपको ब्रेल आती है तो आप आसानी से बिना स्पीच के भी पढ़ करके दूसरे का जवाब दे सकते हैं, बिना किसी को डिस्टर्ब किए। क्लासरूम में बैठकर आप नोट्स ले सकते हैं, मीटिंग में बैठ करके आप नोट्स ले सकते हैं, मीटिंग में आप अपने जो कुछ भी आपसे पूछा जाए या जो कुछ आपको प्रेजेंटेशन देना है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन देना है, आप पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन दे सकते हैं। आप इसमें इंटरनेट पर मेल कर सकते हैं, मेल रिसीव कर सकते हैं, आप इसमें गाने सुन सकते हैं, म्यूज़िक सुन सकते हैं, यूट्यूब पे आपको कुछ सुनना हो, कुछ पढ़ना हो, वो सब कुछ कर सकते हैं। कुछ भी ऐसा नहीं है, क्योंकि एक पूर्ण रूप से एक कंप्लीट कंप्यूटर है, उस कंप्यूटर के साथ में ब्रेल डिस्प्ले है और यदि आप दृष्टिवान व्यक्ति के साथ में काम करना चाहते हैं तो आप इसे मॉनिटर भी अटैच कर सकते हैं।
Acrobat Reader DC 6 of 12.
अन्यथा अगर आप अकेले काम कर रहे हैं तो बिना किसी और एक छोटा सा इक्विपमेंट है जो आपके लिए पूरा का पूरा कंप्यूटर, लैपटॉप जितना ही समझिए, लैपटॉप तो फिर भी थोड़ा ज़्यादा चौड़ा होता है, इसका वजन एक डेढ़ किलो से ज़्यादा नहीं है, बैटरी भी इसकी पंद्रह से बीस घंटे तक आराम से चलती है। आप इस इक्विपमेंट को एक साथ तीन तीन चीज़ों से कनेक्ट करके रख सकते हैं, एक फ़ोन से, एक डेस्कटॉप से, एक Elbraille के जो इसके नीचे कंप्यूटर लगा हुआ है, डॉक है, उससे तो कनेक्टेड है ही है। आशा है आपको थोड़ी जानकारी डिजिटल ब्रेल के बारे में मिली होगी। प्रयास करेंगे हम आपको और भी ब्रेल, डिजिटल ब्रेल के बारे में जानकारियाँ देने का, जिसमें किस तरह से डक्सबरी से आप कन्वर्ट करते हैं, ये नागेश जी ने बताया होगा आपको। हम इसमें Elbraille के अलावा जो ब्रेल नोट टेकर है उनके विषय में भी आपको जानकारी देंगे। आशा है आपको ये वीडियो, ये जानकारी महत्वपूर्ण लगेगी, आपके लिए उपयोगी होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।